ऑलराइट दोस्तों, तो ये एक सवाल है फ्लूइड स्टैटिक्स का, तो इसको चलिए सॉल्व, सॉल्व करते हैं हम लोग, ठीक है। तो आप देखिए कि यहाँ पर एक यूनिफॉर्म सिलेंडर है, उसका डेंसिटी गिवन है हम लोगों को, ठीक है। तो इसका डेंसिटी हमें रो गिवन है। तो सब कुछ हम लोग डायग्राम में अगर ऐसे मार्क कर लेंगे तो हमारे लिए विजुअलाइज करना बहुत आसान रहता है, ओके। तो डेंसिटी रो गिवन है, length of the cylinder is L, okay. तो ये पूरा लेंथ हमें गिवन हुआ है, ठीक है, ठीक है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर जो है इसको बड़े आराम से सॉल्व कर रहा हूँ ताकि आप लोग को सब चीज समझ में आए। एग्जाम में ऑफ कोर्स आपकी स्पीड जो है इससे कहीं ज्यादा होगी, ठीक है। तो यहाँ पर मुझे ज्यादा टाइम लगेगा क्योंकि मुझे आपको समझाना भी है, ऑलराइट। तो लेंथ है, डेंसिटी है सिलेंडर की, और हमें रेडियस ऑफ सिलेंडर भी गिवन है, ठीक है। तो इसका रेडियस हमें गिवन है, राइट। तो इसको हम लोग यहाँ ऐसे ही लिख देते हैं हम लोग, ठीक है, आर रेडियस इज गिवन। अब क्या होता है कि भाई जो डेंसिटी है, आप देखेगा कि ये जो डेंसिटी है वो वाटर की डेंसिटी से काफी कम है, ठीक है। तो किसी तरह हमने इसको दबा के रखा हुआ है ताकि ये top surface, surface of the water पे रहेगा। अब जैसे ही आप अपनी फिंगर यहाँ से हटाएँगे ये ऊपर की तरफ जंप करेगा, ऑलराइट। तो यहाँ इस सवाल में पूछा गया है दोस्तों कि जब आप इसको छोड़ेंगे और ये ऊपर की तरफ पूरा का पूरा निकल आएगा, ऐसे निकल आएगा, तब इसकी वेलोसिटी क्या रहेगी, ठीक है, ये पूछा गया है यहाँ पर, ऑलराइट। तब अब आपके दिमाग में इमीडिएटली एक दो चीजें क्लियर हो जाएँगी कि भाई आप देखेंगे कि इसका पोटेंशियल एनर्जी चेंज हुआ है, ठीक है। सेंटर ऑफ मास पहले जो है कहाँ पे था, सेंटर ऑफ मास पहले इस लेवल पे था, राइट। सेंटर ऑफ मास ऊपर चला गया, ओके। तो पोटेंशियल एनर्जी आपकी इस हाइट के हिसाब से चेंज हुई है, तो सेंटर ऑफ मास ऊपर चला गया आपका कितना, लेंथ ऑफ द सिलेंडर के बराबर ऊपर चला गया। तो भाई अगर सेंटर ऑफ मास ऊपर चला गया है, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज हुई है, तो इसमें काइनेटिक एनर्जी कैसे आ गई? पूछा गया है कि इसकी वेलोसिटी क्या है, राइट। काइनेटिक एनर्जी दोस्तों इसलिए आई है क्योंकि यहाँ पर एक बुआयंट फोर्स लग रहा है वाटर के द्वारा जो कि इस सिलेंडर पे वर्क कर रहा है, ठीक है। तो इस वजह से इसमें काइनेटिक एनर्जी आएगी, ऑलराइट। अब एक दो चीजें आपको समझ में यहाँ पे आनी चाहिए कि भाई जो बुआयंट फोर्स है वो कंटिन्यूसली चेंज हो रहा है, क्योंकि जो वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड है वाटर का वो चेंज हो रहा है। जैसे जैसे सिलेंडर ऊपर तक आता जाएगा बुआयंट फोर्स कम होता जाएगा, ठीक है। तो आप सिंपली, अ, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर नहीं कर सकते हैं। आपको work done by the buoyant force अगर निकालना है तो integral of F D Y करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। अब आप यहाँ पर वर्क एनर्जी थ्योरम भी लिख, लिख ही लीजिए। वर्क एनर्जी थ्योरम के हिसाब से W is equal to U two minus U one.
plus K two minus K one, ठीक है। तो ये W जो है work done by buoyant force है, U2 minus U1 जो है चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी है, जो कि एम जी एल के बराबर होगी, और K1 इनिशियल काइनेटिक एनर्जी जीरो थी जब आपने जस्ट इसको रिलीज किया था, final kinetic energy half M V square हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर मास नहीं गिवन है, ठीक है, लेकिन बाकी सब चीजें गिवन है जिसकी वजह से आप मास निकाल सकते हैं। मास ऑफ द ब्लॉक हो जाएगा यहाँ पर density of the block into area of cross section, जो कि पाई आर स्क्वायर होगा इंटू एल, ठीक है। तो ये चीज आप ध्यान रखिएगा। अब चलिए निकालते हैं work done by the buoyant force, ठीक है। तो work done by buoyant force निकालने के लिए हम यहाँ पर एज्यूम कर लेते हैं कि सिलेंडर, सिलेंडर जो है at this moment distance y तक जो है वाटर के अंदर है, ठीक है। तो वाटर के अंदर इतना पोर्शन सबमर्ज्ड है, ऑलराइट। तो हमें बुआयंट फोर्स का पता लगाना है जो कि y पे डिपेंडेंट है अभी, ठीक है। तो बुआयंट फोर्स हो जाएगा आपका डेंसिटी ऑफ द लिक्विड, ठीक है, area of cross section into y। तो इतना जो है मास ऑफ वाटर डिस्प्लेस किया हुआ है एट प्रेजेंट, ठीक है। तो at present this into g, this is the buoyant force, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा ऊपर अगर dy ऊपर जाता हूं तो dy भी मेरा इसी तरफ होगा, ठीक है। तो इस तरफ मैं स्लाइट मूवमेंट करता हूं dy, तो small amount of work done मेरा हो जाएगा rho naught pi r square y g d y, ठीक है। अब मुझे सिर्फ यहाँ पर इंटीग्रेट करना है दोस्तों और मेरा टोटल वर्क डन आ जाएगा, राइट। यहाँ पर आप देखेगा कि भाई आपको पहले से पता है कि बुआयंट फोर्स ऊपर की तरफ लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर की तरफ है, ठीक है, जिस वजह से आप बोल सकते हैं क्लियरली कि बुआयंट फोर्स जो है पॉजिटिव वर्क करेगा, ठीक है। तो आपको इंटीग्रेट करते समय अगर नेगेटिव वैल्यू भी आती है तो भी आप उसका मॉड ले लीजिए, ठीक है। एक्चुअली होगा क्या कि dy is negative over here, क्योंकि ये y धीरे धीरे कम हो रहा है, तो dy एक नेगेटिव क्वांटिटी है तो एक माइनस बाहर आएगा। लेकिन आप वो सब हम लोग को ज्यादा डिटेल में सोचने की जरूरत नहीं है, हमको पहले से ही पता है कि बुआयंट फोर्स जो है पॉजिटिव वर्क करेगा, ठीक है। तो जो भी वैल्यू आएगी उसका मॉडल लेंगे तो dy is this, ठीक है। आपका जो y है वो चेंज हो रहा है L से लेकर जीरो तक, ठीक है। तो जब आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो rho naught pi r square g y square by two. यहाँ पर आपको एल टू जीरो लिमिट्स डालेंगे तो आपको आ जाएगा minus rho naught pi r square g L square by two. But क्योंकि dy अपना नेगेटिव था तो यहाँ पर माइनस साइन आना चाहिए था, तो आप इसको पॉजिटिव कर लीजिए दोस्तों, तो ये आ जाएगा आपका rho naught pi r square g L square by two, ठीक है। तो ये आपका वर्क डन हो जाएगा, फाइन। चलिए, तो हमने यहाँ पर वर्क डन निकाल लिया है, तो आप सिंपली जो है यहाँ पर पाई डब्ल्यू की जगह वर्क डन लिख दीजिए, rho naught pi r square g L square by two, ये आ जाएगा आपका एम जो कि rho pi r square L g into L plus half m v square. M आपका rho pi r square L है, right, so that into v square. तो यहाँ पर आप देखेगा कि पाई चला जाएगा, ठीक है, आर स्क्वायर भी चला जाएगा, ओके, और एक एल भी आप कैंसिल कर सकते हैं, राइट। तो बस आपको इसको सिंप्लीफाई करना है, आपके पास आंसर आ जाएगा। और दोस्तों फाइनल आंसर जो है v is equal to two metre per second है, ठीक है। तो आई होप आपने कुछ सीखा होगा आज, ठीक है। तो हम लोग इसी तरह हिंदी में जो है वीडियो पब्लिश करते रहेंगे। आप मेक श्योर करिए कि आप सारे वीडियोस देखिएगा ताकि आपके जो कॉन्सेप्ट्स हैं स्ट्रांग होते रहें, ठीक है। Thank you.